मुझे लगता है कितनी भी किताबे पढ़ लो शायद जिन्दगी जी करें, जिन्दगी समझाती है पर कहीं न कहीं मैं ये भी मानती हूँ कि कुछ किताबे होती है जो इनसान की सोच बदल दे तो आज मैं एक ऐसी किताब के बारे में बात करने जा रही हूँ किताब का नाम है October Junction और इसे लिखा है दिव्य प्रकार तूबे जीन इस किताब के पहले पन्ने की पहली लाइन कुछ इस तरह है लिखा है हमारे पास हर कहानी के दो वर्जिन होते हैं एक दूसरे को सुनाने के लिए और दूसरा अपने आपको समझाने के लिए जिस दिन हमारी कहानी के दोनों वर्जिन एक हो जाते हैं उस दिन लेखाक अपनी किताब के पहले पन्ने पर लिख देता है इस कहानी के सभी पात्र कालपनिक है और ये एक छूट पूरी कहानी को सच्चा बना देता है फिर आगे किसी पेच पर लिखा है हम जिस कहानी का हिस्सा है उसे शायद कोई लेखा कभी मिले ही न यही शायद इस दुनिया की सबसे बड़ी ट्रैजिटी है कि हमारी कहानी सुनने वाला कोई होँगा ही नहीं कोई कभी जान ही नी पाएंगा कि हमारे मन में आखिर था क्या हम थे कौन यह सवाल हमारे साथ ही चला जाएंगा कुछ लोग बोल देंगे कि बड़े अच्छै आदमी थे या बड़ी अच्छी औरत थी बस बस सबकी कहानी इतनी ही है जैसे किसी कहाने की किसी लाइन से हमें प्यार होता है उतना ही प्यार मुझे इस कहानी के इस हिस्से से है तो ना चाहते हुए भी मैं कहना चाहूंगी कि प्लीज यार ये लाइन ज्ध्यान से सुनना लिखा है कुछ पा लेने के बाद जब हम एक गलास ठंडा पानी पीकर सुसताते हैं तब याद आता है कि हमारा वोई खिस्सा खो गया है जो इतना कुछ पाना जाता था चलते फिरते हम रोज कितना कुछ खोते जा रहे हैं कि याद ही नहीं आता कि कब बैट कर हमने आसमान में तारे गिने थे कब आखरी बार अपने हाथ की उंगलियों को दूसरे हाथ की उंगलियों से छुआ था कब बिना बात के ऐसे ही अपने मुबाइल पर किसे बिसरे हुए दोस्त को बिना किसी काम के कॉल किया था दोस्त जो अब थोड़ा सा अजनवी हो चुका है कब डूपते सूरज के साथ दस रुपए की मुमफलिया खाई थी कब रात भर बाते की थी कुछ पाल लेने की राह पर रोज भागते हुए भूल ही जाते है कि अपने खोए हुए हिस्से को बचा लेना ही असली पाना है If you like this video, please hit the like button and subscribe to my channel Bye